हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। अगर आपका सब्जेक्ट Home Science है और आप Home Science सब्जेक्ट से किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर जितने भी video हैं वो सारे ही आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो, क्लासेज हो या फिर क्विक रिवीजन हो। अब आप अगर मेरे सारे ही पुराने video को देखना चाहते हैं तो चैनल पे जाके देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है telegram group का लिंक, आप वहाँ से telegram group को ज्वाइन कर लें। वहाँ मेरे अभी तक के जितने भी video सारे ही video पड़े हुए हैं, आप उन सारे ही video को वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, video अच्छी लगे तो Like शेयर Subscribe ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक Like, एक शेयर, एक Subscribe मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं ऐसे ही video बनाती रहूँ। तो चलिए आते हैं आज के अपने पहले और कल के अपने लास्ट क्वेश्चन पे। और ये प्रैक्टिस सेट है प्रैक्टिस सेट नंबर 88। तो पोषण विज्ञान से हम इधर प्रैक्टिस सेट कर रहे हैं और पोषण विज्ञान से लगभग चार से साढ़े चार सौ तक क्वेश्चन है, एक ही टॉपिक से, एक ही बुक से। तो उसके क्वेश्चन हम देख रहे हैं। अभी तक हमने 200 क्वेश्चन देख रहे हैं, अब उससे आगे का क्वेश्चन देख रहे हैं। तो कल के लास्ट में हम आज के फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 200। तो यकृत में कार्बोहाइड्रेट डैश में परिवर्तित हो जाते हैं और यही मांसपेशियों में संग्रहित होता हो जाते हैं। तो क्या होगा? ऑप्शन ए है ग्लूकोज, ऑप्शन बी है सेलुलोज, ऑप्शन सी है ग्लाइकोजन एंड ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो यकृत में कार्बोहाइड्रेट किस में परिवर्तित हो जाता है? तो यहाँ ऑप्शन सी सही होगा, ग्लाइकोजन में। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त में ग्लूकोज की सामान्य मात्रा डैश होती है। तो 80 से 120 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर, 70 से 110 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर एंड 90 से 130 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर एंड कोई नहीं। तो यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रक्त में ग्लूकोज की सामान्य मात्रा 80 से 120 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर होती है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कुछ अवस्थाओं में विशेष ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जैसे कि अधिक परिश्रम, मानसिक उत्तेजना, मानसिक आवेश एवं व्यायाम एवं खेलकूद। नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो क्वेश्चन नंबर 202 है और 202 का आंसर हो जाएगा option number A, all of the above, मतलब कि सारे ही। कुछ अवस्थाओं में हमें विशेष ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जैसे कि हम जब अधिक परिश्रम करते हैं, मानसिक उत्तेजना के समय में या फिर मानसिक आवेश के समय में, व्यायाम और खेलकूद के समय में भी। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विशेष ऊर्जा की आवश्यकता होती है। विशेष ऊर्जा की आवश्यकता शरीर में डैश पूरा करता है। तो विशेष ऊर्जा की आवश्यकता शरीर में क्या पूरा करता है? तो ग्लाइकोजन, स्टार्च, इंसुलिन या फिर एड्रेनलिन। तो विशेष ऊर्जा की आवश्यकता शरीर में कौन सा पूरी करता है? तो ये वही है जो यकृत में जमा होता है, ग्लाइकोजन। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऊर्जा की अधिक मांग को पूरा करने में डैश हार्मोन्स उत्प्रेरक का काम करते हैं। तो एस्ट्रोजन, थायरोक्सिन, इंसुलिन या फिर एड्रेलिन। तो ऊर्जा की अधिक मांग को पूरा करने में डैश हार्मोन्स काम करते हैं, कौन कौन से? नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो ऊर्जा के, ऊर्जा की मांग को एड्रिल, सॉरी, एस्ट्रोजन एवं एड्रेलिन हार्मोन्स उत्प्रेरक का काम करते हैं। ऑप्शन, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अ एवं द. ऊर्जा की अधिक मांग को पूरा करने में एस्ट्रोजन एवं एड्रेलिन हार्मोन उत्प्रेरक का काम करते हैं। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे कि ग्लाइकोजन का भंडार शरीर में सीमित होता है, अतः कुछ समय की मांग को पूरा करने के बाद डैश भंडार पर निर्भर होना पड़ता है। तो यहाँ ऑप्शन हो जाएंगे option A protein, option B खनिज, ऑप्शन सी वसा एवं ऑप्शन डी कोई नहीं। तो जो ग्लाइकोजन है, ग्लाइकोजन का जो भंडार है वो शरीर में सीमित होता है, अतः कुछ समय बाद इसकी मांग को पूरा करने के बाद डैश के भंडार पर निर्भर होना पड़ता है। तो यहाँ हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी वसा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त ग्लूकोज की मात्रा यदि 180 मिलीग्राम प्रति 100 मिलीलीटर से बढ़ जाती है तो यह गुर्दों के प्रभाव सीमा से बाहर होकर मूत्र के साथ निष्कासित होने लगती है। इस स्थिति को डैश रोग कहते हैं। एनीमिया, डायबिटीज, बेरीबेरी या फिर क्षय रोग। तो इसका हो जाएगा जब रक्त की ग्लूकोज की मात्रा जो है 180 से 100 मिलीलीटर से बढ़ जाती है तो यह गुर्दों के प्रभाव को सीमा से बाहर होकर मूत्र के साथ निष्कासित होने लगती है। इस स्थिति को हम डायबिटीज कहते हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पायरुविक एसिड के ऑक्सीकरण में विटामिन डैश का विशेष सहयोग होता है। ऑप्शन ए है बी, ऑप्शन बी है थायमीन, ऑप्शन सी है डी एंड ऑप्शन डी है के, मतलब विटामिन के। तो नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो पायरुविक एसिड के ऑक्सीकरण में विटामिन बी और विटामिन थायमीन, विटामिन बी और विटामिन थायमीन का विशेष सहयोग होता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कोशिक-, कोशिकाओं के माइटोकॉन्ड्रिया में स्थित विशेष एंजाइम ग्लूकोज की डैश में परिवर्तित करता है। तो एमिनो एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड या फिर पायरुविक एसिड या फिर कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर है two hundred, sorry, two hundred eight और टू हंड्रेड एट का आंसर हो जाएगा option number C pyruvic acid. कोशिकाओं के माइटोकॉन्ड्रिया में स्थित विशेष एंजाइम ग्लूकोज की पायरुविक एसिड में परिवर्तित करता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पायरुविक एसिड के ऑक्सीकरण के फलस्वरूप डैश बनता है, जो वांछित ऊर्जा और ऊष्मा उत्पन्न कराने में सहायक होता है। ऑप्शन ए है एडी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट तत्व, ऑप्शन बी है एक प्रकार का क्षार, ऑप्शन सी है fatty acid and option D है कोई नहीं। <clears throat> तो पायरुविक एसिड के ऑक्सीकरण के फलस्वरूप एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट तत्व बनता है, जो कि वांछित ऊर्जा और ऊष्मा उत्पन्न कराने में सहायक होता है। यहाँ ऑप्शन ए सही हो जाएगा। पायरुविक एसिड के ऑक्सीकरण में ऑक्सीकरण के फलस्वरूप एड्रीनोसिन ट्राइफॉस्फेट तत्व बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि ग्लूकोज डैश अमीनो एसिड के निर्माण में सहायक होता है। तो आवश्यक, अनावश्यक, केवल आवश्यक, केवल अनावश्यक या फिर ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो ग्लूकोज है, जो ग्लूकोज है ये अनावश्यक अमीनो एसिड के निर्माण में सहायक होता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ग्लूकोज अनावश्यक अमीनो एसिड के निर्माण में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि कार्बोहाइड्रेट बड़ी आंतों में विटामिन डैश के निर्माण में सहायक होता है। ऑप्शन ए है विटा, विटामिन बी समूह, ऑप्शन बी है विटामिन के, ऑप्शन सी है vitamin D and option D है विटामिन सी। नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो कार्बोहाइड्रेट बड़ी आंतों में विटामिन डैश के निर्माण में सहायक होता है। तो यह आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी। कार्बोहाइड्रेट बड़ी आंतों में विटामिन बी समूह और विटामिन के के निर्माण में सहायक होता है। ऑप्शन बी सही है, विटामिन बी समूह and vitamin K. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भोजन में ऊर्जा प्रदान करने वाले तत्व हैं। तो कौन कौन से तत्व हैं? तो प्रो कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन या फिर सभी। तो भोजन में ऊर्जा प्रदान करने वाले तत्व कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे आंसर सही हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी सभी। ऑप्शन नंबर डी सभी। कार्बोहाइड्रेट, वसा और प्रोटीन, इन सबसे हमें वसा सॉरी इन सबसे हमें ऊर्जा मिलती है। सबसे ज़्यादा अगर ऊर्जा पूछा जाए तो हमें वसा से मिलती है 9.2 एंड थी प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से 4.2 केसीएल हमें ऊर्जा मिलती है। और प्रोटीन हमें ऊर्जा का देने का कार्य तब करती है जब हमारे शरीर में वसा और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा एकदम कम हो जाती है या फिर हम इनसे ऊर्जा नहीं ले पाते। जब ये हमारे शरीर में उपलब्ध नहीं होते उस समय में प्रोटीन अपना कार्य छोड़ के हमें ऊर्जा देने का कार्य करती है। तो यहाँ पे सही हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्बोहाइड्रेट वसा के साथ मिलकर डैश की अनु अनुभूति कराते हैं। तो आनंद की, स्वाद की, क्षुधा संतुष्टि की या फिर कोई नहीं।
तो यहाँ पे हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट वसा के साथ मिलकर क्षुधा संतुष्टि की अनुभूति कराते हैं, मतलब कि भूख की अनुभूति हमें कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुंह में मुंह में मीठे के बचे अंश पर कीटाणु पनपते हैं और एक प्रकार का डैश पैदा करते हैं जो दांतों के इनेमल को गला देता है और दांतों का विघटन पैदा करता है। तो क्षार, एसिड, विकार या फिर सड़न। तो जो मुंह में जो मीठे पदार्थ बचे हुए होते हैं, जो अंश बचे हुए होते हैं, उनमें उनमें एक विशेष प्रकार का एसिड पैदा करते हैं जो कि दांतों के इनेमल को, सॉरी, मीठे पदार्थ जो पदार्थों के जो अंश बचे होते हैं उस पर कीटाणु पनपते हैं और एक विशेष प्रकार के एसिड पैदा करते हैं जो कि हमारे दांतों के इनेमल को गला देते हैं और दांतों का विघटन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अधिक कार्बोहाइड्रेट भोजन में खाने से शरीर में डैश के रूप में जमा हो जाता है। तो अभी हमने इससे पहले इस क्वेश्चन को कर रखा है। तो ग्लाइकोजन, चर्बी, स्नायु या फिर हड्डी। तो अधिक कार्बोहाइड्रेट भोजन में खाने से शरीर में डैश रूप में जमा हो जाता है। तो सबसे पहले तो कार्बोहाइड्रेट को अगर हम लेते हैं तो वो एक यकृत में हमारे जमा होते हैं और जब यकृत से स्पेस फुल हो जाता है, वो ज़्यादा हो जाते हैं, तब ये हमारे मांसपेशियों में चर्बी के रूप में जमा हो जाते हैं, जिससे हमारे शरीर पे मोटापा जमता है। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे कि प्रत्यक्ष में प्रत्यक्ष में वसा में दिखाई देने वाले पदार्थ जैसे कि घी, मक्खन, वनस्पति हमारे भोज्य वसा का केवल डैश भाग ही बनाते हैं। तो 40 प्रतिशत, तीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत या फिर बीस प्रतिशत। तो प्रत्यक्ष में वसा में दिखाई देने वाले जो पदार्थ हैं जैसे कि घी, मक्खन, वानस्पतिक वानस्पतिक हमारे भोज्य वसा का केवल 40 प्रतिशत भाग ही बनाते हैं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा, 40 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अप्रत्यक्ष वसा वाले पदार्थ भोजन में डैश प्रतिशत भाग बनाते हैं। तो 50 प्रतिशत, साठ प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत या फिर पचपन प्रतिशत। तो जब वो वाले चालीस प्रतिशत बनाते हैं जो कि प्रत्यक्ष दिखते हैं, तो जो अप्रत्यक्ष वसा दिखते हैं वो जाहिर सी बात है सात प्रतिशत भाग बनाते हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अप्रत्यक्ष वसा के कुछ उदाहरण हैं जैसे कि डैश, तो समांगीकृत दूध, अनाज, मेवे या फिर नारियल। नीचे हमें कूट में आंसर देना है।
तो इसके आंसर क्या होगा? अप्रत्यक्ष वसा के कुछ उदाहरण हैं। तो अप्रत्यक्ष वसा के उदाहरण कौन से हैं? तो ये हो जाएँगे समागीकृत दूध, अनाज, मेवे या फिर नारियल। All of the above option A सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह सही है कि संतृप्त लाइपिड्स रक्त डैश बढ़ाते हैं तो गंजापन, गुणवत्ता, कोलेस्ट्रॉल या फिर कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 209 219 है और इसके, इसका आंसर क्या होगा? तो यह सही है कि संतृप्त लाइपिड्स रक्त में कोलेस्ट्रॉल बढ़ाते हैं, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आहार में काम आने वाले लाइपिड्स डैश रूप में होते हैं तो ठोस, अर्धठोस, तरल या फिर सभी। तो आहार में काम आने वाले जो लाइपिड्स होते हैं वो इन सभी रूपों में होते हैं, ठोस में भी होते हैं, अर्ध ठोस में भी होते हैं एवं तरल में भी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वनस्पतिक श्रेणी से प्राप्त सभी लाइपिड्स डैश होते हैं तो स्वादिष्ट, पीले, तरल एवं कोई नहीं। तो जो वनस्पतिक श्रेणी से प्राप्त जो सभी लाइपिड्स होते हैं ये तरल होते हैं, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वानस्पतिक श्रेणी के तेल केवल डैश को छोड़कर तरल रूप में होते हैं तो नारियल, मलाई, सूर्यमुखी या फिर मार्जिन। तो वानस्पतिक श्रेणी के जो तेल है वो केवल किसको छोड़ के तरल रूप में होते हैं? तो ये हो जाएँगे नारियल। नारियल का तेल जो होता है वो जम जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभी लाइपिड्स डैश के संयोग से बनते हैं तो glycerol, fatty acid, butyric acid या फिर हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो यहाँ पे क्या होगा? सभी लाइपिड्स जो होते हैं वो ब्यूट्रिक एसिड के संयोग से मिलके बनते हैं, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, इसका हमें कूट में आंसर देना था। जो सभी लाइपिड्स होते हैं वो डैश के संयोग से बनते हैं तो सभी लाइपिड्स ग्लिसरॉल एवं फैटी एसिड के संयोग से बनते हैं और वह दोनों होंगे, सभी लाइपिड्स ग्लिसरॉल एवं फैटी एसिड के संयोग से बनते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्राइग्लिसरॉल फास्फोरस व नाइट्रोजन के साथ संयोग करके फास्फो फास्फोलाइपिड्स बन जाते हैं जो अलग अलग कोशिकाओं के अंश बनाते हैं, जैसे कि जैसे कि वन मिनट।
हाँ, ट्राइग्लिसराइड फास्फोरस और नाइट्रोजन के साथ संयोग करके फास्फोलिपिड बन जाते हैं, जो अलग अलग कोशिकाओं के अंश बनाते हैं, जैसे कि जैसे कि एस्की गोला गोलाइपिड मस्तिष्क की कोशिकाओं में, लाइसोफास्फोलाइपिड नागविष में, या फिर केवल ए केवल बी, या फिर ए और बी दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 224 है और इसके आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। ट्राइग्लिसराइड फास्फोरस और नाइट्रोजन के साथ सहयोग करके फास्फोलिपिड बन जाते हैं। ये भी क्वेश्चन में आ सकता है, जो अलग अलग कोशिकाओं के अंश बनाते हैं, जैसे कि एस्की एस्कीगोलाइपिड मस्तिष्क की कोशिकाओं में, लाइसोफास्फोलाइपिड नागविष में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असंतृप्त फैटी एसिड जब ग्लिसरॉल के साथ संयोग करते हैं तब डैश बनाते हैं। तो जो असंतृप्त फैटी एसिड फैटी एसिड है जो ग्लिसरॉल के साथ संयोग करते हैं तो क्या बनाते हैं? तो ग्लिसराइड्स बनाते हैं, असंतृप्त लाइपिड्स बनाते हैं, या फिर ट्राइग्लिसराइड बनाते हैं, या फिर कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 225 है, 225 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। असंतृप्त जो फैटी एसिड है जब ग्लिसरॉल के साथ संयोग करते हैं तब ये असंतृप्त लाइपिड्स बनाते हैं, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असंतृप्त लाइपिड्स में विशेष रासायनिक विधि से आवश्यक अतिरिक्त हाइड्रोजन प्रविष्ट कराया जाता है, जैसे कि गैसीकरण, हाइड्रोजिनेशन, भंजन या फिर कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 226 है और इसके आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, असंतृप्त लाइपिड्स में विशेष रासायनिक विधि से आवश्यक अतिरिक्त हाइड्रोजन प्रविष्ट कराया जाता है, जिसे हाइड्री हाइड्रोजिनेशन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाइड्रोजिनेटेड वनस्पतिक तेल डैश रूप में बाजार में मिलता है, तो डिब्बा बंद, ठोस, ठेले या फिर कोई नहीं। तो जो हाइड्रो हाइड्रोजिनेटेड वनस्पतिक तेल है ये ठोस रूप में बाजार में मिलते हैं, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाचन क्रिया द्वारा लाइपिड्स आंतों में डैश में विभक्त होकर आंतों की झिल्लियों में प्रवेश करते हैं, तो ग्लिसरॉल, फैटी एसिड, लिपिड्स या फिर ग्लिस ग्लिसरॉल। नीचे हमें कूट में आंसर देना है, तो इसके आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाचन क्रिया के द्वारा लाइपिड्स आंतों में ग्लिसरॉल एवं फैटी एसिड में विभक्त होकर आंतों के झिल्लियों में प्रवेश करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि आंतों में वसा सत्तर प्रतिशत नवीन रूप से संयोग करके डैश में परिवर्तित हो जाते हैं और लसिका वाहक नलिकाओं में प्रवेश कर जाते हैं। ऑप्शन ए है ड्राई ड्राईग्लिसराइड, ऑप्शन बी है मोनोग्लिसराइड, ऑप्शन सी है ट्राइग्लिसराइड एंड ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो जो आंतों में वसा सत्तर प्रतिशत नवीन रूप से संयोग करके ट्राइग्लिसराइड में परिवर्तित हो जाते हैं और लसिका वाहक नलिकाओं में प्रवेश कर जाते हैं। ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मोनो व डाइग्लिसराइड के रूप में पाचन के पश्चात रक्त धमनियों में प्रवेश करके डैश में पहुँच जाते हैं। ऑप्शन ए है गुर्दा, ऑप्शन बी है यकृत एंड ऑप्शन सी है पित्त एंड ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो मोनो मोनो व डाइग्लिसराइड के रूप में पाचन के पश्चात धमनियों में प्रवेश करके यकृत में पहुँच जाते हैं। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्लिसराइड के कण लसिका में डैश की झलक पैदा करते हैं, तो ठोस, तरल, सफेदी या फिर कोई नहीं। तो ग्लिसराइड के जो कण हैं वो लसिका में लसिका में सफेदी की झलक पैदा करते हैं। ग्लिसराइड के जो कण हैं वो लसिका में सफेदी की झलक पैदा करते हैं। ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि काइलोमाई काइलोमाइक्रोन्स लसिका रक्त में मिले डैश के कण होते हैं। ऑप्शन ए है ग्लिसराइड, ऑप्शन बी है एल्ब्यूमिन, ऑप्शन सी है कोशिका द्रव्य या ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो जो काइलो काइलो काइलोमाइक्रोन्स लसिका रक्त में ग्लिसराइड के कण लसिका कण लसिका रक्त में मिले ग्लिसराइड के कण होते हैं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट है कि कुछ ट्राइग्लिसराइड डैश की कोशिकाओं के सुरक्षित कोष में जमा हो जाते हैं, तो स्नायु, वसामय ऊतक, हड्डियाँ एवं कोई नहीं। तो कुछ ट्राइग्लिसराइड वसामय ऊतक की कोशिकाओं के सुरक्षित कोष में जमा हो जाते हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारा मोटापा डैश के सुरक्षित कोष बढ़ जाने के कारण होता है, तो लिपिड, वसा, ट्राइग्लिसराइड या फिर कोई नहीं। तो जो हमारा वसा है, सॉरी, हमारा मोटापा ट्राइग्लिसराइड के सुरक्षित कोष बढ़ जाने के कारण होता है। ऑप्शन सी सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारे शरीर, हमारे शारीरिक वजन का लगभग डैश प्रतिशत भाग वसा या फिर लिपिड का होता है। तो 10 प्रतिशत, बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत, तेरह पॉइंट आठ प्रतिशत या फिर पंद्रह पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो इसके आंसर हो जाएगा हमारे शरीर के शारीरिक वजन का लगभग तेरह पॉइंट आठ प्रतिशत भाग वसा या फिर लाइपिड्स का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारे हमारे शरीर के वजन का, हमारे शरीर के वजन का वसा का भाग यदि बढ़कर डैश प्रतिशत से अधिक हो जाए तो मोटापा स्पष्ट दिखाई देता है। तो पंद्रह प्रतिशत, बीस प्रतिशत, तीस प्रतिशत या फिर चालीस प्रतिशत। तो हमारे शरीर के वजन का वसा का भाग यदि बीस प्रतिशत से अधिक हो जाए तो मोटापा स्पष्ट दिखाई देता है। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आवश्यक फैटी एसिड है तो कौन कौन से? तो लिनोलेइक एवं लिनोलेनिक एंड एरा एराकिडोनिक या फिर सभी। तो आवश्यक फैटी एसिड कौन कौन से हैं? तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी, linoleic, linolenic, era arachidonic, all of the above. Next question है हमारा आवश्यक फैटी एसिड वानस्पतिक तेल विशेषकर डैश में प्रचुरता में प्राप्त होते हैं। आवश्यक फैटी एसिड वानस्पतिक तेल विशेषकर डैश में प्रचुरता में प्राप्त होते हैं। ऑप्शन ए है तिल का तेल, ऑप्शन बी है सोयाबीन तेल, ऑप्शन बी है बादाम तेल या फिर कोई नहीं। तो आवश्यक फैट सॉरी आवश्यक जो फैटी एसिड वानस्पतिक तेल है वो विशेषकर सोयाबीन तेल में सोयाबीन तेल में प्रचुरता में प्रचुरता से प्राप्त होते हैं। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वसा शरीर के सभी संबंधित ऊतकों तक वाहक बनकर विटामिन डैश पहुंचाते हैं। तो vitamin A, vitamin D, vitamin A and vitamin K. नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो वसा शरीर के विभिन्न संबंधी ऊतकों तक वाहक बनकर vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के ये सारे ही पहुंचाते हैं और ये सारे ही विटामिन वसा में घुलनशील होते हैं। इसलिए ये क्वेश्चन यही पूछ रहे हैं कि वसा में घुलनशील कौन कौन से विटामिन होते हैं, तो ए, डी, ई, के। और जल में कौन कौन से विटामिन घुलनशील होते हैं, तो विटामिन बी और विटामिन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वसा आंतरिक अवयवों के चारों ओर जमा होकर डैश प्रदान करते हैं तो संरक्षण, स्थिरता, गर्मी एवं कष्ट। नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो वसा आंतरिक अवयवों के चारों ओर जमा होकर संरक्षण एवं स्थिरता प्रदान करते हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश के साथ मिलकर वसा क्षुधा संतुष्टि की अनुभूति कराते हैं। अभी इससे पहले हमने ये क्वेश्चन देखा था। ऑप्शन ए है प्रोटीन, ऑप्शन बी है कार्बोहाइड्रेट, ऑप्शन सी है खनिज लवण, ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो कार्बोहाइड्रेट एवं वसा, अभी हमने इससे पहले देखा था कि कार्बोहाइड्रेट क्षुद्रा किससे किससे संतुष्टि होती है, तो कार्बोहाइड्रेट एवं वसा से। यहाँ सिर्फ कार्बोहाइड्रेट दिए दे रखा है, इसलिए हम ऑप्शन बी को सेलेक्ट करेंगे। तो कार्बोहाइड्रेट के साथ मिलकर वसा क्षुधा संतुष्टि की अनुभूति कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक ग्राम वसा डैश कैलोरी प्राप्त करता है, मतलब डैश कैलोरी, एक ग्राम वसा कितना ऊर्जा प्रदान करता है, सिंपली क्वेश्चन यही पूछ रहा है। तो चार किलो कैलोरी, पाँच किलो कैलोरी, आठ किलो कैलोरी या फिर नौ किलो कैलोरी। तो एक ग्राम वसा से हमें नौ किलो कैलोरी या फिर नौ पॉइंट टू किलो कैलोरी वसा सॉरी ऊर्जा प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संतृप्त लाइपिड्स अधिकांश डैश से मिलता है, तो मांस पर लगी चर्बी से, मलाई से, मक्खन से, घी से। नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो जो संतृप्त लाइपिड्स अधिकांशतः हमें संतृप्त लाइपिड्स अधिकांशतः हमें मांस पे लगी चर्बी, मलाई, मक्खन, घी इन सबसे मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन का डैश में बड़ा योगदान है, तो मेटाबॉलिज्म, उपापचय, शारीरिक वृद्धि या फिर शारीरिक परिवर्तन। तो <clears throat> विटामिन का डैश में बड़ा योगदान है, नीचे हमें कूट में आंसर देना है। तो इसके आंसर हो जाएगा विटामिन का मेटाबॉलिज्म, उपापचय, शारीरिक वृद्धि और शारीरिक परिवर्तन, इन सब में बड़ा योगदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अन्य पोषक पदार्थ हमें ग्राम की मात्रा में अपेक्षित होते हैं, परंतु विटामिन केवल डैश में आवश्यक होते हैं। तो मिलीग्राम, माइक्रोग्राम, केवल ए, केवल बी या फिर ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अन्य पोषक पदार्थ हमें ग्राम की मात्रा में अपेक्षित होते हैं, परंतु विटामिन केवल हमें मिलीग्राम और माइक्रोग्राम में आवश्यक होते हैं। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मिलीग्राम एवं माइक्रोग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1912 में डैश ने चावलों के परिस्तर में एक ऐसे तत्व का पता लगाया जो बेरी बेरी की बीमारी नहीं होने देता है। तो फैराडे ने, काशी काशिमर फक ने या फिर शुभाराम रथम ने या फिर कोई नहीं। तो 1912 में कैशिमर फक ने चावलों के जो परिस्तर, जो चावल के ऊपरी परत होता है, से एक ऐसे तत्व का पता लगाया जो कि बेरी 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 की बीमारी नहीं होने देता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विटामिन ए के गुणात्मक नाम है तो क्या है? तो एंटी जीरो प्लेथेमिक, एंटीमाइन या फिर कैशिमर फक या फिर कोई नहीं। तो यहाँ विटामिन ए के जो गुणात्मक नाम है वो हो जाएंगे काशिमर फक। ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एजीरोप्लाथॉल रेटिनॉल रेटिनोइक एसिड नाम है डैश विटामिन का, तो किसका नाम है? तो ये हो जाएंगे विटामिन ए का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विटामिन डी को गुणवत्ता के आधार पर डैश भी कह सकते हैं। तो विटामिन डी को गुणवत्ता के आधार पर क्या कह सकते हैं? तो एंटीरेकाइटिक फैक्टर, को कोलीकैल्सीफेरॉल, केवल ए, केवल बी, ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। विटामिन डी को गुणवत्ता के आधार पर हम एंटीरेकाइटिक फैक्टर या फिर कोलीकैल्सीफेरॉल के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट हम आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन है कि विटामिन ई को डैश भी कह सकते हैं, तो टोकोफेरॉल, पूर्वगामी, के केरोटिनेज या फिर कोई नहीं। तो जो विटामिन ई है, विटामिन ई को हम इसका या फिर रासायनिक नाम भी कह सकते हैं, ऑप्शन ए टोकोफेरॉल होता है।
तो ये थे आज के हमारे लास्ट क्वेश्चन। आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ देखेंगे। वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। और आप मेरे पुराने वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल पर जाके या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए telegram group telegram group का लिंक, आप वहां से telegram group का लिंक ज्वाइन कर लीजिए, वहां मेरे सारे ही वीडियो आपको मिलेंगे। तो video achhi lage तो Like शेयर Subscribe ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। Thanks for watching.